हाई फ्रेंट्स मैं बाहुकुन पंडिया है आज आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूँ कि सोसाइटी के अंदर कोपरेटी हाउसिंग सोसाइटी में चैर्मेन, सेकरेटरी और ट्रेजरर उनका काम क्या होता है आप लोगों का बहुत सारे समाल मेरे पास थे कि सर आप हमक चैर्मेन और ट्रेजरर का क्या क्या होता है मैंने कैसे कमिटी बना नहीं है उसके लिए वीडियो अल्डेडी बना दिया है अगर आपको यह देखना है तो आप लिक्सिशन बॉक्स में से वोट करकी चेक करें दोस्तों सोसाइटी के अंदर ऐसे बंदे को आपको सेकरेटर चैर्मेन और ट्रेजरर सिलेक करना चाहिए जिसके पास थोड़ा टाइम हो अनुगव हो और वो सही में काम करना चाहते है अधर्वाइस इन एक्टी मेंबर को आप कभी भी कोई ऐसी पोजिशन मत देना जिसकी वजह से वो खुद तो काम ना करे लेकिन आपकी सोसाइटी क कर आपकी सोसाइटी जो है यह क्जोते हैं अब हम बात करता है आपने स्रेक्शन कर दिआ तो वाट इस रौल ऑप चैर्मेनर का है जैसे एक कमपनी होती है वह कंपनी के अंदर आप Пरunt है इसमें प्रॉबर्ली सही चीज की तरीके से सही कंप्लाइंस में हो रही है वह देखने की ओवर और रिस्क्राइटिक उसकी है इस ऑथराइज करवाने का अभी आप बात करेंगे कि उसमें सब्सक्राइब करने की है और उनको को रिजॉन करने की जबतारी उनकी है तो ओबर और चैर्मेंट का काम हुआ है कि इस चैर परसन उसको एवरीठिंग तुब एच पर द प्लान एच पर द एजियम के इसाब से काम करवाने की अभी चैर्मेंट कुछ एक्टिविटी अपने साथ भी रख सकता है एक्जामपल कि सपोज लिगल कम्प्लाइस फुल्फीट करना है तो वह न तो सेक्रेटरी न तो ट्रेजरर वह खुद हैंडल कर सकता है कि कई बार क्या होता है कि हमारे जो जो कुछ एक्टिविटी ऐसी होती है कि जो चैर्मेंट मना है वो लीगली साउंट है तो लीगली जो भी कम्प्लाइस है कि डेली वेजी जो देना है उसके इसाब से पर साइटी में जो डीजी की नोसी है लिप्ट की नोसी है जो भी लिगल पॉइंट ऑफ यू जो आपको कम्प्लाइस फुल्फील करना है उसकी यर्ली या तो six-monthly या तो पात साल में जो भी रिन्यू करवाना है जैसे करवाना है एच पर नॉम्स के इस साथ से उसकी रिस्पोंस टी उसकी है तो खुद हैंडल कर सकता है जिसमें चैरेटरी और ट्रेजर का काम नहीं करता है वो खुद क्या कालिफिकेशन है उसका क्या एक्सपिरियंस है उसके इसाब से कुछ वर वो खुद हैंडल कर सकता है तो चैर्में का अधिवीटी आपको पता चल गया है ना हम डिसकस करेंगे सेक्रेटरी सेक्रेटरी का ओवराल काम क्या होता है कि जितनी भी एक्टिवीटी होना है वो क्या को यहां की बात चैर्में का का मग एक्टिवीटी को देखना है क्या क्या ना करता है तो डोनों के इसका मेकरती है उसको क्या है सब्सक्राइब करने के बाद उसको प्राब्लम आ रहे हैं, तो वो प्राब्लम न हो, कोई रिप्लेस्मेंट करना हो, तो उसके लिए सजेशन, कोटेशन मंगवाना हो, कोई एक्टिवीटी ऐसी होगी जिसके अंदर आपको multiple vendor से काम करना है, तो एक vendor को finalize करके, सब vendor के साथ कै कैसे काम करना है, कैसे इकटा करके finalize करना है, और वो रिप्रेजन करें के आपको चैर्मेंस के पास रजू करना है, तो सारी एक्टिवीटी को करवाने की responsibility अच्छी तरह से, वो secretary की है, उसके बाद आता है Trasurer, Trasurer का काम है Finance Minister, Finance Minister means आपकी जो भी एक्टिवीटी है, वो एक् collection करवाने का proper contribution होता है, जो नहीं देते हैं, उससे कितनी penalty वहसूल करनी है, उसके बाद transfer भी होती है, तो transfer भी proper आ रही है कि नहीं है, कोई लिपका यूटिलाइज जादा कर रहा है, या तो सामान transfer कर उसके लिए जो नीतिनियम्बन है, उसके साब से payment आ रहा है कि नहीं है, फिर आपके जो vendor काम करते हैं, उसको payment देने का, आपके जो security guard है, आपके जो भी आपने अपोइंट किया है, वेंडर उसको properly salary देने की जिम्मेदारी उसकी है, और proper documentation करके, as per, अपने जो financial report है, उसके हिसाब से उसको maintain करने की, उसके जिम्मेदारी के treasurer की है, उसका हिसाब क आपके जिम्मेदारी की जिम्मेदारी की रहती है, तो दोस्तों, एक जैसी company में, मैं अगर बता हूँ, कि एक general manager रहता है, एक operation manager रहता है, और एक finance manager रहता है, तो same way general manager means chairman, operation manager means secretary, और finance manager that means treasurer, तो simply यह चीज आपको समझ में आ गई होगी, फिर भी अगर आपको कोई लगता है कि कोई concern है, तो आप please मुझे message कर सकते है, I will tribal level based tourism, जै भारत, जै बारत, जै बारत, जै बारत, जै बारत, जै बारत, जै